ऐसे दो बुन्यादी पहलू या शक्तियां हैं जो हर व्यक्ति के भीतर काम कर रही हैं एक है आत्मसंरक्षन की शक्ति आत्मसंरक्षन यानि खुद को बचाने की प्रवृत्ति लगाता आपके चारों सुरक्षा की दिवार बनाने की कोशिश कर रही है और असीम बन जाने की चाहत लगातार आपको उन सीमाव से बाहर धकेलने की कोशिश कर रही है जिनमें आप जी रहे हैं यही दो हैं जो कई तरह से अभिव्यक्त हो रही हैं चाहे वो कुछ इकठा करने के रूप में हो या किसी इनसान की हर तरह की इच्छा के रूप में ये मूल रूप से इन ही दो शक्तियों का खेल है एक बार जब आप अपनी पहचान किसी सीमिच चीज से जोडने की गलती करते हैं तो खुद को बचाने के प्रवृत्ति पूरी तरह से जीच जाती है इस हब तक जहां ऐसा लगता है कि दूसरी शक्ति का अस्तित्व ही नहीं है तो अपनी साधना में सफलता की और प्रयास करने का सार है सारी साधनाओं का लक्षे सीमाओं का विस्तार करना होता है अपनी उर्जा की चार दिवारी को तोड़ना जब आपकी उर्जाओं में असीम हो जाने की लालसा है अगर आप अपने विचार और भावनाओं में अपने आस पास की सीमिट चीजों से पहचान रखते हैं तब आप इन दोनों शक्तियों के बीच बेकार का संघर्ष पैदा कर लेंगे सफलता का राज है कि इन दोनों को एक हो जाना चाहिए जब तक कि यो दोनों एक नहीं होती तब तक आपके पास मौझूदा आयाम की सीमाओं को तोड़ने के लिए मौझूदा आयाम की चार दिवाली को तोड़ने के लिए परयाप तूर्जा नहीं होती क्योंकि अभी आपके पास जो भी है वो बटा हुआ है यह आपको दो अलग दिशाओं में खीचने की कोशिश कर रहा है यह एक कदम आगे, एक कदम पीछे, एक कदम आगे, एक कदम पीछे की यात्रा बन जाएगी अगर आप एक कदम आगे और एक कदम पीछे लेते हैं तो ये बिल्कुल साफ है, आपका कहीं जाने का इरादा नहीं है हो सकता है कि ये एक अच्छी कसरत हो लेकिन आपका इरादा कहीं जाने का नहीं है एक बार जब आप अपने ही शरीर की सीमाओं से अपनी पहचान जोड लेते हैं या जिसे आप शरीर का विस्तार कहते हैं परिवार, घर, आदी आपके शरीर के विस्तार हैं ऐसा नहीं है कि ये सब आपके पास नहीं होने चाहिए शरीर का होना और उससे पहचान रखना दोनों अलग चीज़े हैं इसी तरह परिवार होना और उससे पहचान रखना दोनों बहुत अलग चीजें हैं एक बार जब आपने इससे अपनी पहचान जोड ली तो स्वाभाविक रूप से आपका सारा सिस्थम इस पहचान के आसपास एक दिवार खड़ी करने का काम करता है और ये आप जो अभी हैं उसकी वर्तमान सीमाओं को फैलाने या तोड़ने नहीं देता शंकराचारे दुख से कहते हैं काथे कांता धन गत चिन्ता जिसका मतलब है कि एक बार जब आपकी पहचान अपने पारिवारिक रिष्टों से जुड़ गई तो आप स्वाभाविक रूप से सिर्फ पैसा जायदाद वगरे के बारे में सोच सकते हैं आप किसी दूसरी चीज़ के बारे में नहीं सोच सकते खुद को ये यकीन मत दिलाइए अरे हां मैं अपने परिवार की वज़े से ही ऐसा बना हूँ नहीं अपने परिवार की वज़े से आप ऐसे नहीं बने चुँकि आप ऐसे हैं इसलिए आपका परिवार वैसा बन गया है इसे उल्टे तरीके से मत समझिए जिस तरह से आप अपनी पहचान इससे करते हैं उसी से कुछ खास चीजें हो रही है हमारे खुद के बाहर कोई बाधा नहीं है इसे हम जैसे लेते हैं बाहर को हम जैसे अपने भीतर रखते हैं वही बाधा है अगर आपकी उरजाएं बटी हुई है एक दीवार बनाने की कुशिश कर रही है और दूसरी उसे तोडने की ये एक संघर्ष है ये जीवन जीने का परबादी भरा तरीका है अगर आप हर चीज दीवार खड़ी करने में लगा देते हैं तो शायद आप कम से कम एक Great Wall of India बना दे माफ कीजी मेरे ख्याल से सबसे लंबी दीवार चाइना के पास है या अगर आप अपनी सारी उर जाएं सीमाओं को तोड़ने में लगा देते हैं तो ये यकीनन हो जाएगा पुरानी बाधाएं मौजूद हैं वो दीवारें जो कहीं और बनी थी उनके तूटने में थोड़ा समय लग सकता है लेकिन महत्वपून चीज ये है कि आप नई दिवारें नहीं बना रहे हैं पुरानी दिवारों को चूर-चूर किया जा सकता है मगर समस्या ये है कि रोज नई दिवारें खड़ी हो रही है ऐसा नहीं कि आपको सचेतन होकर इन्हें बनाना होगा एक बार जब आपकी सीमित पहचान होती है तो आप में मौझूद हर चीज दिवार बना लेती है कोई और तरीका नहीं है तो साधना आपको एक दिशा में धकेल रही है अगर आपका दिमाग सीमित चीजों में ही बन्धा है तो आप अपने अंदर बेकार का तनाव पैदा कर रहे हैं आपने अपनी नाव बांद दी है और आप चपू चलाये जा रहे हैं ये भी अच्छी कसरत है पर आप कहीं पहुँचने वाले नहीं हैं अगर आप रसी खोल देते हैं और अगर चपू नहीं भी चलाते तो भी नदी के बहाव के साथ आप धीरे धीरे बहते जाएंगे आध्यात्मे क्यात्रा में मेहनत की जरूरत नहीं है इससे बस समझदारी पूर्ण होना होगा लेकिन समझदार बनने के लिए कभी-कभी प्रयास चाहिए होता है जरूरी नहीं है पर हो सकता है जरूर्ण